लेकिन मुरत्युन्जा जी आरोप लगाया है जनरल डायर बन गई वहां की दियेंग, क्यों लगता है जनरल डायर बन गई पता ही आप देखिये दीफागी सबते फाले, तो जिस तरह से मा देवी के भक्तों के उपर गोलियां चली वो तो सब लोगों को फुटेज दिख रहा है, कोई कुसूर नहीं था, कोई ऐसा समस्या नहीं था लेकिन लाटियों से पीटा गिया, जानवर की तरह गोलियां चलाई गई चार लोगों की मौत हो गई जिन माओं ने अपने चिराग को भूगी है, बड़ा मुस्किल है बाई, अरे हारेंगे दस तारी को चेहरे पर घबला हट घबला हट अब भी से दिख रहा है हमारा निवेदन है कि सब लोग अपनी अपनी बारी में बोले, तो थोड़ा मेसेच बढ़िया जाए हम कर रहे हैं कि यह गोलियां चला करके देवी भक्तों की हत्या करने वाले लोग यह जलियां वाला बाग की याद दिला देजिए कैसे जन्डरल डायर, जन्डरल डायर ते जस्वी जादव जी ने कहा, आज तो कारवाई हुई, बचाने की भरपूर कोसिस हुई, लेकिन अ लेकिन उसके बाद भी भी चुनाओं में हिंसा होती है, यह सवाल नहीं करने करता आपके सुशाशन पर, जी एक मिट आप इस अहम मुद्ने पर आप बोलने देंगे, देखिए जब तक यह भक्तों की जो बात कह रहे हैं, जिस दिन मूर्ती बिसर्जन के बाद पर जो लेकिन आज जो घटनाएं घटी यह सावित करता है कि उस दिन भी कुछ पार्टियों ने सुनियों जिस साजिस के तहट इस मामले को भबत लगा रहे हैं, यह पहले अभी यह भी करने का प्यास किये, यह हिंदू मुद्लिप दंगा है, लेकिन धन्वाद मैं आप लोग को यह हिंदू मुद्लीम का दंगा नहीं है, आपने अफ़स गोलिया चला में इस तरह से सुनियों की साजिस के तहट, जो मौत हुए है, उसके जो करना ही हुई है, उससे मौत भी मौत हुए है, जो लाथियां चार्ज हुई, मैंने आप वीडियो फ्यूटेश देखे होंगे हमसे करीब से आप देखते हैं, उसमें गोली जो बच्चों को लगा है, सिर्फ मरा ही नहीं है, कुछ लोगो च्छर्मार नहीं लगा है, पुलिस कोई 16 इस्तेमाल नहीं करते हैं, जीर से सुनियों के साजिस करने वाज हैं